नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम जय कुमार तिवारी है। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं department of housing and urban planning government of Uttarpradesh से रिटायर्ड असिस्टेंट इंजीनियर हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करूँगा, हमारे पास काफ़ी कमेंट्स लोगों ने किए हैं। वो ये कहते हैं कि साहब मैंने अपना मकान बना लिया है और उसका नक्शा पास नहीं कराया है, विकास प्राधिकरण से लोग आके हमें परेशान कर रहे हैं, तो अब क्या मैं उसका नक्शा पास करा सकता हूं या कोई और रास्ता है, उससे मैं कैसे बच सकता हूं कि विकास प्राधिकरण हमें परेशान ना करे, मेरे बिल्डिंग का चालान ना करे या मुझे जैसा है वैसे ही छोड़ दे। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने विकास क्षेत्र के अंतर्गत जो हमारा development एरिया है, जिसको प्लानिंग एरिया कहते हैं, या मुख्य रूप से कह सकते हैं विकास प्राधिकरण की सीमा के अंतर्गत या उत्तर प्रदेश आवास एवं विकास परिषद में उसकी योजनाओं के अंतर्गत कोई निर्माण कर लिया है भवन का जिसका आपने मानचित्र स्वीकृत नहीं कराया है, तो दोस्तों वो निर्माण आपका अवैध निर्माण की श्रेणी में आएगा, क्योंकि प्लानिंग एरिया के अंतर्गत, development एरिया के अंतर्गत कोई भी निर्माण बिना मानचित्र स्वीकृत के कराया जाना अनधिकृत निर्माण की श्रेणी में आता है। अब मैं बात करूंगा कि आखिर ये क्यों अनधिकृत निर्माण की श्रेणी में है, इसका कारण क्या है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश नगर योजना और विकास अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर के अंतर्गत ये प्रावधान है कि किसी भी विकास क्षेत्र में कोई भी निर्माण आप मानचित्र स्वीकृत कराए बिना नहीं कर सकते हैं, इसलिए इस अधिनियम के अंतर्गत ये निर्माण अनधिकृत निर्माण है और अब निर्माण के बाद इस भवन को किसी भी तरह स्वीकृत नहीं किया जा सकता है। कोई भी निर्माण स्वीकृत करने के लिए भूखंड का खाली होना आवश्यक है। खाली भूखंड पर कोई निर्माण स्वीकृत किया जाता है निर्माण के बाद, तो उस निर्माण को समन किया जा सकता है और समन करने के लिए अलग से बायलॉज बने हुए हैं। इन समन बायलॉज के ऊपर भी हमने एक सीरीज बनाई हुई है। उस सीरीज में आप अपने भूखंड के साइज, भूखंड के भू उपयोग के अनुसार समन योग्य है या नहीं आपका भूखंड पर निर्मित किया हुआ भवन आप चेक कर सकते हैं। मैं एंड स्क्रीन पर इस Compounding Bye laws की सीरीज के प्लेलिस्ट को अपलोड करूंगा, आप उसमें देख सकते हैं। अब मैं बात करता हूं कि जब आप अपने भूखंड पर अनधिकृत निर्माण कर लेते हैं तो खाली आप इसको कंपाउंड करा सकते हैं, स्वीकृत नहीं किया जा सकता है। स्वीकृत की परिभाषा अलग है और समन की परिभाषा अलग है। दोस्तों, स्वीकृत क्यों नहीं किया जा सकता, मैं इस पर बात करता हूं। दोस्तों, जब आप खाली भूखंड पर विकास प्राधिकरण कार्यालय में किसी भी भवन का मानचित्र स्वीकृत कराने के लिए आवेदन प्रस्तुत करते हैं तो उस आवेदन की प्रमुख जांच करने के तीन बिंदु हैं। नंबर एक, आपके भूखंड का भू उपयोग क्या है, इसकी जांच होती है। तो किसी भी भूखंड का भू प्रयोग उस नगर की मास्टर प्लान में आपके पर्टिकुलर भूखंड हेतु निर्दिष्ट भू उपयोग ही उस भवन का या उस भूखंड का भू उपयोग होता है। अर्थात अगर आपका भूखंड आवासीय क्षेत्र में मास्टर प्लान के अनुसार स्थित है तब उस पर आवासीय भवन के लिए ही मानचित्र स्वीकृत किया जाएगा, किसी अन्य प्रयोग के लिए नहीं किया जाएगा। और अगर व्यावसायिक भू उपयोग निर्दिष्ट है तब आपका व्यावसायिक भू उपयोग के अनुसार ही मानचित्र स्वीकृत किया जा सकता है। इसी तरह अगर औद्योगिक भू प्रयोग के लिए निर्दिष्ट है महायोजना में आपका प्लॉट, तो आपका भवन उस भूखंड पर इंडस्ट्रियल यूज के लिए ही स्वीकृत किया जा सकता है। अर्थात महायोजना में दर्शित आपके भूखंड का जो भूपयोग निर्दिष्ट है उसी के अनुसार भूखंड पर भवन का मानचित्र स्वीकृत किया जा सकता है। जब आप पहले से भवन निर्माण कर लेते हैं तो पता नहीं आपने उस पर किस भूपयोग के लिए भवन निर्माण कर लिया है और महायोजना में उसका क्या भूपयोग है ये तय नहीं हो पाता, इसलिए उसकी जांच भूपयोग के अनुसार किया जाना आवश्यक है। पहला बिंदु ये है। इसलिए आपका भवन जो पहले से निर्मित है वो अवैध की श्रेणी में रहता है जब तक कि भूपयोग की जांच नहीं हो जाए। नंबर दो बिंदु है, आपके प्लॉट की ऑनरशिप की जांच की जा सकती है। आपने जिस प्लॉट को अपना समझा है उस प्लॉट में किसी सरकारी भूमि की जमीन तो शामिल नहीं है। अगर नगर निगम सीमा के अंतर्गत है कोई नगर निगम की भूमि तो नहीं है। आपके भूखंड के सम्मुख जो रोड है उस रोड की चौड़ाई आपके भूखंड में सम्मिलित तो नहीं है, या कोई ग्राम समाज की भूमि, कोई तालाब, पोखर, चकरोड आदि की भूमि तो आपके भूखंड में सम्मिलित नहीं है। इन सब की जांच के लिए विभिन्न विभागों से एन ओ सी ली जाती है। तो जब आपने पहले ही निर्माण कर लिया है तो इसकी जांच पहले कैसे हो सकती है? इसलिए आपके पूर्व निर्मित भवन का मानचित्र स्वीकृत नहीं किया जा सकता है जब तक विभिन्न वर्णित विभागों से एन ओ सी प्राप्त नहीं हो जा सकती है। दूसरी जांच का बिंदु ये है। तीसरी जांच का बिंदु ये है, अगर आपकी सब जगह से एन ओ सी भी आ जाती है, आपका भूपयोग भी ठीक है, तो आपने अपने भूखंड पर जो भवन निर्माण कर लिया है उस भवन के जो मानक हैं निर्माण के वो पूरे किए हैं या नहीं किए हैं, जितना सेटबैक आपको आगे छोड़ना था उतना छोड़ा है नहीं छोड़ा है, ग्राउंड कवरेज जो अनुमान हमारी बिल्डिंग बायलॉज के अनुसार है उसके अनुसार निर्माण किया है या उससे अधिक कर लिया है, कमरों के साइज मानक के अनुसार हैं या नहीं है, कमरों का वेंटिलेशन मानक के अनुसार है या नहीं है, या उस पर पार्किंग की व्यवस्था भू उपयोग के अनुसार आवश्यकता के अनुसार बिल्डिंग बायलॉज में दर्शाए मानकों के अनुसार किया है या नहीं किया है, ये जांच का बिंदु है। इसके बाद अगला जो बिंदु है कि आपने उसमें कितने मंजिलों का निर्माण किया है, आपको जो निर्दिष्ट अनुमान F A R building bylaws में है उसके अनुसार निर्माण किया है या नहीं किया है। इतनी सारी जांच करने के बाद ही उस भूखंड पर आपका जो निर्मित भवन में स्वीकृत होगा या नहीं होगा तब तय होगा। और पांचवा और अगला बिंदु ये भी है कि आपका जो प्लॉट है वो किसी अनधिकृत विभाजित की गई कॉलोनी में या अवैध कॉलोनी में स्थित तो नहीं है। अगर आपका अनधिकृत भू विभाजन या अवैध कॉलोनी में निर्मित है तो आपका किसी भी तरह भूखंड का मानचित्र स्वीकृत नहीं किया जा सकता है। अर्थात निष्कर्ष ये हुआ कि आपको किसी भी भवन का मानचित्र उसके निर्माण करने से पूर्व ही स्वीकृत करा लेना चाहिए और बिना स्वीकृत कराए गए निर्मित भवन पूरी तरह अवैध की श्रेणी में है। आप उनको समन के लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि अभी हमने इस वीडियो में बताया उन सारे बिंदुओं पर जांच के बाद अगर वो समन योग्य पाया जाएगा तभी समन किया जाएगा, अन्यथा आपकी समन का आवेदन निरस्त हो जाएगा और भवन आपका अवैध निर्माण की श्रेणी में रहेगा और अंत में उसको ध्वस्त किया जाना अनिवार्य है। प्राधिकरण किसी न किसी दिन उसको ध्वस्त करेगा अगर वो कंपाउंडेबल नहीं है, और कंपाउंडेबल है तो आप कंपाउंड करा सकते हैं। अगर जो अभी वर्णित किए हैं उन सभी मानकों पर आपका भवन खरा उतरता है, सारे मानक पूरा करता है तो आपका भवन कंपाउंड किया जा सकता है। लेकिन इसको कंपाउंड ही कहेंगे, इसको मानचित्र स्वीकृत करना नहीं कहेंगे। स्वीकृत तो केवल खाली भूखंड पर ही मानचित्र स्वीकृत किया जा सकता है। दोस्तों, अब मैं बताता हूं कि अगर खाली भूखंड पर आपको मानचित्र स्वीकृत कराना है तो तीन सौ वर्ग मीटर तक के भूखंडों पर मानचित्र स्वीकृत कराने के क्या नियम हैं। दोस्तों इन नियमों के लिए मैं डिटेल में इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, इसका वीडियो मैंने पहले बनाया हुआ है। मैं आई बटन में इस वीडियो का लिंक दे रहा हूं ताकि आपके सवाल का पूरा उत्तर मिल जाए। आप जानना चाहते थे क्या मेरे पुराने बने हुए भवन को स्वीकृत किया जा सकता है अथवा नहीं, तो आप तीन सौ वर्ग मीटर तक के भूखंडों पर मानचित्र स्वीकृत कराने के नियम से संबंधित वीडियो जो मैं अब आई बटन में दे रहा हूँ, आप उसको देख लीजिए। तो आपकी जो बाकी बची हुई क्वेरीज हैं वो यहाँ पे समाप्त हो जाएंगी और आप समझ पाएंगे कि मानचित्र स्वीकृत कराना समन कराना से कैसे भिन्न है और दोनों में क्या अंतर है और आपके भूखंड का मानचित्र समन कैसे किया जा सकता है और उसका मानचित्र स्वीकृत कैसे किया जा सकता है खाली भूखंड पर। इस वीडियो में डिटेल में मैंने ये बताया है। दोस्तों ये वीडियो यही समाप्त होता है। अगले वीडियो में किसी महत्वपूर्ण बिंदु पर फिर बात करेंगे। नमस्कार।